तो मार्च महीने के current affairs अब हम लोग प्रारंभ करने जा रहे हैं। इस वीडियो की एक खास बात ये बता दूं कि इस वीडियो के एंड में हम लोग places in news भी देखते हैं। अब यहाँ पर मैं Geography और Environment के current affairs कर रहा हूँ। लगभग आप पुराने वीडियोस भी देख सकते हैं। हर मंथ हम लोग दो वीडियोस बनाते हैं, हर पंद्रह दिन में एक बार कवर कर लेते हैं current affairs को। आपने कहीं भी कितना ही कुछ पढ़ लिया हो, लेकिन ये वीडियो ज़रूर ज़रूर देखना है आपको, क्योंकि आपको कुछ इसमें एक्स्ट्रा चीज़ें ज़रूर देखने को मिलेंगी। Prelims में दोनों हिसाब से चीज़ें चलेंगी और साथ में <clears throat> places in news को तो आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। सबसे पहले हम बात करेंगे Solar Radiation Modification. हिंदी में यदि हम लोग कहें तो इसका सीधा संबंध जो है सूर्य से मिलने वाली जो भी जितने भी रेडिएशंस होते हैं, जो भी ऊर्जा होती है, उसमें हम क्या मॉडिफाई कर रहे हैं, उसमें क्या हम बदलाव कर रहे हैं। देखो इसकी समस्या क्या है पहले समझो। होता यह है कि ये अपना लैंड मास है, मान लीजिए यहाँ पर सनलाइट है ये। अब सूर्य जब आता है पृथ्वी पे तो ठीक है, मतलब सारी चीज़ें हमें पता है कि एवोपरेशन हो रहा है, ये अर्थ जो है इसको संभाल रही है और जो है क्लाउड भी बनेंगे आगे सारी चीज़ें। प्रॉब्लम अब जो आ रही है वो किसकी आ रही है? ग्लोबल वार्मिंग की आ रही है। अब ग्लोबल वार्मिंग में इनडायरेक्टली जो स्टार्टिंग से जो चीज़ आ रही है that is सन, उसी को यदि मैं थोड़ा सा कम करूँ तो मेरा काम हो सकता है। तो मैंने क्या किया, हम एक ऐसी कोशिश करते हैं कि क्यों ना सूर्य से आने वाली किरणों को वापस भेज दिया जाए, रिफ्लेक्ट बैक कर दिया जाए, परावर्तित कर दिया जाए। तो यही एक टेक्निक होती है जिसमें हम climate change को थोड़ा सा कम करने की स्थिति में आते हैं, ग्लोबल वार्मिंग को थोड़ा सा कम करते हैं। कैसे? सनलाइट को रिफ्लेक्ट बैक करके, परावर्तित करके, ठीक है। It means that कि कुछ मेथडोलॉजीज हैं, जियो इंजीनियरिंग के तहत भी इनको यूज़ किया जाता है। ग्राउंड रिफ्लेक्शन मतलब अब सूर्य की किरणें धरती पे आएंगी तो धरती पे मैं ऐसा क्या कर दूं कि सूर्य की किरणें वापस चली जाएं। तो सबसे बढ़िया तरीका कि हम कुछ रिफ्लेक्टिव पेंट्स यूज़ कर सकते हैं। एक्चुअल में जैसे आपको पता है कि वाइट कलर क्या होता है, सूर्य की किरणों को या कोई भी मतलब जो लाइट है उसको वापस ये भेज सकता है, एल्बिडो इसका काफ़ी ज़्यादा होता है, है ना। तो आपने देखा होगा। तो ग्राउंड का रिफ्लेक्शन कलर वगैरह कर दिया जाए। इसके बाद में ऐसे आप खेतों में ऐसे क्रॉप्स लगाओ जिसकी रिफ्लेक्टिविटी ज़्यादा हो, मतलब ज़्यादा डार्क कलर का यदि होगा ब्लैक कलर की तरफ जाएगा वो, उसका पूरा पेड़ पौधे की डार्क ग्रीन की तरफ जाएगा, तो एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा, सूर्य वापस नहीं जा पाएगा, मतलब सूर्य की किरणें वापस नहीं जा पाएगी। मरीन क्लाउड ब्राइटनिंग, एक काम करता हूँ कि बादलों में मैं जो है सी सॉल्ट्स वगैरह प्रोवाइड करता हूँ ताकि थोड़ा ही क्लाउड्स की चमक और बड़े ब्राइट हो और सूर्य जो है वापस उतना ही रिफ्लेक्ट कर जाए सूर्य की किरणें। स्ट्रेटोस्फियरिक एरोसोल इंजेक्शंस, मतलब ये हम लोग समताप मंडल में जाकर, स्ट्रेटोस्फीयर रीजन में जाकर हम कुछ टीनी पार्टिकल्स डालते हैं सल्फर और डाइऑक्साइड के या कैल्शियम कार्बोनेट के, जिससे वाइट कलर थोड़ा सा आ, क्या करेगा, सूर्य की किरणों को वापस भेज देगा। स्पेस रिफ्लेक्शन भी आप कह सकते हो, या I R radiations जो हैं उनको हम लोग एटमॉस्फेयर से हटा सकते हैं with the help of clouds वगैरह की मदद से। तो मतलब सीधी सी कहानी है कि जो सूर्य से किरणें आने वाली यदि मैं उनको मैक्सिमम वापस भेज दूँ धरती पे आने से पहले ही, तो मैं थोड़ी ग्लोबल वार्मिंग पे भी काम कर सकता हूँ। होली का डिस्काउंट ऑफर आ चुका है उन सभी लर्नर्स के लिए जिनको Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है और अपनी पूरी तैयारी तैयारी जितनी भी है यूपीएससी को उसको एकदम स्ट्रीमलाइन करना है। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको जो है यहाँ पर चीज़ों को कवर कराएंगे। लक्ष्य बैच, फाउंडेशन बैच अवेलेबल है, पचास परसेंट का डिस्काउंट, छः महीने का एडिशनल बेनिफिट। बाकी library, doubt solving, mock test, ये Unacademy सेंटर्स प्रयागराज और दिल्ली के, इन पर आप बिल्कुल मुफ्त ले सकते हैं। होली अब ये मतलब यहाँ पर आप जाकर टेस्ट भी दे सकते हैं, मॉक टेस्ट वगैरह, ये सारी चीज़ें इनको जो है आपको ध्यान रखना है। साथ में जो है बारह महीने और अठारह महीने का जो एक्स्ट्रा जो भी सब्सक्रिप्शन में आपको ये प्राइस डिस्काउंट होकर दिख रहा है वो आपके सामने है। साथ में कोड मेरे को, आपका जो है कोड आपको जो यूज़ कर लेना है that is S G Y T one zero, ये कोड मेरा आपको सबको पता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Leopards के बारे में हम पढ़ रहे थे। Leopards की जो कहानी है वो ये है कि पहले तो इसका आपको वल्नरेबल है, ये थोड़ा सा याद रखना है आपको, और साथ ही साथ इसका शेड्यूल वगैरह के बारे में भी याद रखना है। अब आ, ये तो चलो ठीक है सर, समझ में आ गई बात। साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है ये साइट, मतलब ये कन्वेंशन बनाया गया है एटलीस्ट जो ट्रेड वगैरह होते हैं ना स्पीशीज़, उनको रोकने के लिए। तो ये एक Report की तरह इसको मान लो, एक स्टेटस पूरी स्थिति में भारत में क्या है Leopards की उसके बारे में जो है ये आई है। तो इसके हिसाब से ये कुछ की फाइंडिंग्स आपको एटलीस्ट पता होनी चाहिए कि आठ प्रतिशत जो है नंबर बढ़ा है, इतने करीब करीब इनकी संख्या हो गई है। इसके साथ ज़्यादातर इनके जो लार्जेस्ट ग्रोथ है वो भारत के सेंट्रल इंडिया और ईस्टर्न घाट के रीजन्स में ज़्यादा देखने को मिली है। इसमें यदि हम लोग देखें तो मध्य प्रदेश, यदि हम लोग देखें महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, ये चार राज्य जो हैं कंपेरेटिवली काफ़ी आगे हैं। इसके बाद में लेकिन शिवालिक हिल्स होगा और गंजेटिक प्लेन्स वहाँ डिक्लाइन हुए हैं, कम हुए हैं। और ऐसे टाइगर रिजर्व जहाँ तुम्हें लेपर्ड की ज़्यादा जनसंख्या देखने को मिलेगी तो ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। नागार्जुन सागर श्रीशैलम आंध्र प्रदेश, पन्ना मध्य प्रदेश और सतपुड़ा मध्य प्रदेश, इन रीजन्स में भी आपको देखने को मिले। समस्याएं आपको सबको पता है, habitat loss, wild life conflict और ये सारी दिक्कतें हैं। Next one is <clears throat> Doomsday glacier. पहले भी काफ़ी बार न्यूज़ में रहा, आपको पता होना चाहिए। ये वर्ल्ड में, वर्ल्ड हो गया, ये पृथ्वी का साउथ वाला हिस्सा अपना क्या है, अंटार्कटिका रीजन है। यहाँ पर ये ग्लेशियर है Doomsday Glacier, जिसे हम थेवेट्स ग्लेशियर भी कहते हैं। इसके पास में एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है, अमंडसन सी कहाँ है, अंटार्कटिका के रीजन में है। ये काफ़ी ज़्यादा बड़े स्तर पर पिघल रहा है। इसके पिघलने से ऐसा माना जा रहा है कि कंपेरेटिवली दुनिया के दो फीट का ओशन का जो लेवल है लगभग दो फीट तक जो है बढ़ जाएगा। बांग्लादेश ले लो, मालदीव्स ले लो, नीदरलैंड ले लो, उस और यूएसए के कुछ पार्ट, फ्लोरिडा और जो आपका लुइसियाना है, ये सारे रीजन्स डूबने की स्थिति में आ जाएंगे, काफ़ी खतरे में है इसके पिघलने से। तो ये हमेशा जो है आप कह सकते हो कि मतलब आप मानो इस बात को कि कम से कम यदि थेवेट्स ग्लेशियर पूरा ही पिघल गया तो ये दो फीट तक, मतलब, और ये बहुत होता है दो फीट अंटार्कटिका में, बेसिक बातें याद रखना। इसके बाद में herpetofaunal जो है एक सर्वे किया गया है Mudumalai Tiger Reserve में। अब ये herpetofaunal सर्वे क्या होता है, ये बात Prelims में पूछी जा सकती है। एक सिस्टमेटिक स्टडी होती है ये, जहाँ पर डाइवर्सिटी, डिस्ट्रीब्यूशन, कोई प्रजाति कितनी बड़ी मात्रा में, मतलब ओवरऑल जब हम लोग पूरा सर्वे करते हैं किसी भी स्पीशीज़ का, स्पेशली रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस का, मेंढक उदाहरण देखा होगा आपने, सर्प वगैरह देखे होंगे, तो रेप्टाइल और एम्फीबियन का किसी भी जोग्राफिकल एरिया में सारी चीज़ें सिस्टमेटिक जब स्टडी करते हैं तो उसे हम लोग एक herpetofaunal सर्वे भी कह सकते हो। इसको थोड़ा सा आप याद रखें, कभी कभी कीवर्ड्स आ सकते हैं। बाकी मुदुमलाई में हुआ था तो ये आपको पता ही है, नीलगिरी का पार्ट है, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंतर्गत आता है ये। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में बिल्कुल ठीक है। उसके बाद में पड़ोसी उसके वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है, कहाँ ये पूछा जा सकता है, केरला में। बांदीपुर कर्नाटक का, Mukurthi national park, Silent Valley जो है आपको साउथ में देखने को मिल जाएगा। मतलब साइलेंट वैली वगैरह तो आपको पता ही है, केरला वगैरह के रीजन्स है ना। <clears throat> तो इस बात को जो है थोड़ा सा अपने को ध्यान रखना है, भूलना नहीं है। ठीक है सर, समझ गया। बाकी तो एक रिसेंट ऑस्कर विनिंग फिल्म का भी संबंध जो है इससे है। आगे बढ़ेंगे, एक Report है sir, turning rubbish into resource. जो भी वेस्ट चीज़ें हैं उसको आप एक संसाधन में बदल रहे हो। ये किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो आप ये कह सकते हो यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम, जी सर, का बहुत बड़ा रोल है इसमें, सबसे पहली चीज़ तो ये। उसके बाद में यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम और इंटरनेशनल सॉलिड वेस्ट एसोसिएशन, इनके द्वारा पब्लिश की गई है सर ये report, global waste management outlook 2024। यहाँ से एक क्वेश्चन मान के चलो स्टेटमेंट में आपके लिए तैयार है। सीधी सी कहानी है कि जितने भी म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट है, जी हाँ, चाहे आप ले लीजिए कि जितना भी ये जो कचरा वगैरह इकट्ठा हो रहा है उसको हमें जो है संसाधनों में बदल के देना है। ओवरऑल हमें वेस्ट का क्रिएशन को जो है कंपेरेटिवली कम करना है, उसको हम रीयूज़ कर सकें, रिसाइकल कर सकें, इस थीम पर बात हुई है। Next one is Pancheshwar multipurpose project. कहाँ है सर ये? तो Pancheshwar Multipurpose Project जो है आपको भारत और नेपाल के जो बॉर्डर के क्षेत्र जो हैं उन रीजन्स में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद में मेन हमारा उद्देश्य ये है कि हम यहाँ पर ऊर्जा का मतलब जो एनर्जी और इरिगेशन दोनों चीज़ों पे हम लोग काम कर सकें। क्वेश्चन आ सकता है कि कहाँ पर बन रहा है, तो एटलीस्ट पता हो महाकाली रिवर सिस्टम, पहली इंपॉर्टेंट बात। और इसकी लोकेशन भी आप लोग देखेंगे तो आपको यहाँ पर जो है महाकाली इरिगेशन कैनाल वगैरह जो दिखाई दे रहा है, ये पंचेश्वर, ये बॉर्डर है नेपाल और उत्तराखंड। तो कौन से दो देशों की बात है, यहाँ देश ना पूछ के वो लोग देश और एक स्टेट भी पूछ सकते हैं। महाकाली शारदा रिवर सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, काली शारदा, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। कालपनी रीजन जो हिमालय उत्तराखंड पिथौरागढ़ वाले रीजन में वहाँ से शुरू होती है, ठीक है। आपको ये बताना है कि ये रिवर जाकर मिलती किसमें है और फिर वो किसमें मिलती है? अच्छा सवाल है, कमेंट में ज़रूर बताना, इससे मुझे पता लग जाएगा कि आप पढ़ भी रहे हो कि नहीं। नए जी आई टैग प्रोडक्ट्स हैं, PDF नीचे मिल जाएगा, आराम से पढ़ लेना। कटक का ये रूपा तरकसी जो है, तरकासी जो है एक तरह से आप कह सकते हो। और उसके बाद में जो मुस्लिन है बंगलार करके, ये नरसपुर वाला जो एक तरह से आप कह सकते हो कि लेस आंध्र प्रदेश से है ये। उसके बाद में रतलाम का रियावन लहसुन, Ambaji white marble, Majuli mask from Assam. ये सारी चीज़ें इनको आप थोड़ा सा समय दे के पढ़ना, मैं इनको आगे बढ़ा रहा हूँ। जी हाँ, मतलब ये हालांकि Geography में थोड़ा आर्ट कल्चर की तरफ भी मतलब Geography थोड़ा सा आ जा रहा है, तो इसलिए मैंने आपका कंटेंट और हो जाए तो ऐड कर दिए हैं, बट आप इनको आप खुद पढ़िएगा, है ना। अपन आगे बढ़ते हैं। अब बाद में यदि उसने कहा कि भैया Global Resource Outlook 2024 की कहानी जो अपनी अपन ने बताई थी, उसमें pathways to a liveable planet as a resource, normally यदि हम लोग बात करें कि आ, एक रिपोर्ट के बारे में जहाँ पर हमारे अर्थ को हम किस तरह से और सस्टेनेबल हैबिटेट की तरफ ले जा सकते हैं, ठीक है, तो उसमें फिर किसका रोल है तो अपने को पता होना चाहिए। रिलीज़ हुआ है United Nation Environment Programme International Resource Panel. इसके पहले वाली जो कहानी है वो चीज़ याद रखना, सॉलिड वेस्ट एसोसिएशन था इसमें। क्यों सर, कैसे कनेक्ट करेंगे भाई? जितना भी वेस्ट है, कर कचरा वगैरह जो इकट्ठा हो रहा है, म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट, तो उसमें आप सॉलिड वेस्ट की बात करेंगे। अब जो इधर बात कर रहे हैं उसमें हम लोग लिवेबल प्लानेट के बारे में बात कर रहे हैं, उनके रिसोर्स को बेहतर यूज़ करने, तो रिसोर्सेज वाली बात आ गई, तो इंटरनेशनल रिसोर्स पैनल आ गया इसमें। तो रटने की ज़रूरत नहीं, फील करो तो चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो इन्होंने ये कहा है कि भैया कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा बड़े स्तर पर जो है समस्याएं बढ़ी हुई हैं, स्पाइक हुई हैं, मतलब थोड़ा सा एडिशन हुआ है हर चीज़ों का। जैसे कंजम्पशन जो है रिसोर्सेज का वो तीन गुना बढ़ गया है पिछले पचास सालों में, ठीक है। और जो अपर इनकम कंट्रीज़ है वो रिसोर्सेज बहुत बड़े स्तर पर यूज़ कर रहे हैं। मतलब अभी तो क्या है, जो अंडर डेवलप्ड नेशंस हैं उन्होंने तो एक्सट्रैक्शन करना भी नहीं शुरू किया, और यहाँ तो यूज़ होकर भी काम खत्म हो गया। तो इसको भी आप आराम से रीड करिएगा। फॉर द prelims एग्जामिनेशन ऊपर का ये हिस्सा थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बाद में तो मेंस वगैरह में आप इशू बेस्ड क्वेश्चंस में इनका मेंशन कर सकते हैं। बिल्कुल, चाहे आप हम लोग करें इसके एक्सप्लॉयटेशन के बारे में भी बात करें तो भी काफ़ी बड़े स्तर पर 2060 तक ये 60% तक पहुंच जाएगा। अब लेसर इनकम कंट्रीज़ के पास कंज्यूम यदि ये करेंगे तो आप कह सकते हो छः गुना कंपेरेटिवली कम करते हैं, वैसे भी एक्सेसिबिलिटी नहीं है और फिर उसको निकालने में भी जो है काफ़ी ज़्यादा। Next one is Cavum cloud clouds. अब ये सेवम क्लाउड्स जनरली आप ध्यान से देखेंगे तो बादलों के बीच में आपको एक ऐसा एक छिद्र दिखाई दे रहा है। असल में जैसे कई कई बार ये जो क्यूमुलस क्लाउड होते हैं, अल्टो क्यूमुलस, मतलब मध्य कपासी जो मेघ होते हैं, कपास जैसे दिखने के लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम लोग क्यूमुलस, और बीच में है तो अल्टो, ऊपर होते हैं तो सिर्रो क्यूमुलस। तो मिडिल लेवल के क्लाउड्स हैं और वहाँ पर जो है एक तरह से आप ये कह सकते हो कि बड़ी मात्रा में आ, ये जब क्लाउड्स के बीच में से यदि कोई एक हवाई जहाज़ गुजर जाएगा तो हवाई जहाज़ गुजरने से क्या होता है कि वहाँ पर कंपेरेटिवली एडियाबेटिक एक्सपांशन देखते हैं हम लोग हवा का। होता क्या है, जब हवा फैलती है तो फैलने से वो उतनी ठंडी होती है, और जब ठंडी होती है तो ठंडी होने के बाद वो कंडेंस होती है। उसमें मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि मॉइस्चर जो है या वाटर वेपर कंडेंस होकर लिक्विड ड्रॉपलेट बनाते हैं, और उसके बाद फिर वहाँ पर हो सकता है बारिश हो जाए। तो आप ये कह सकते हो कि बारिश होने के बाद उतनी जगह पे, अब जैसे यहाँ से हवाई जहाज़ गया तो यहाँ पर हवाई जहाज़ के जाने से एक्सपेंशन होता है पूरी हवा का उस क्षेत्र में, ठंडी हो गई हवा, बारिश हो गई तो उतना क्लाउड खत्म हो गया, मॉइस्चर खत्म हो गया। क्लाउड क्या है? वाटर ड्रॉपलेट्स हैं। अब कहीं का यदि गिर गया नीचे तो नीचे गिर गया तो वहाँ उतना आपको होल दिखाई दे रहा है, बाकी आसपास का तो बना हुआ है। तो ऐसे क्लाउड्स कई बार जब दिखते हैं तब if a large circle और ellipse has been neatly cut from the clouds leaving feathery wisp. अब ये जनरली होल पंच क्लाउड कहते हैं इसको हम लोग। अब ये कब होते हैं? जब when the aeroplane pass through the layers of altocumulus clouds. वो पूरा फिर क्या कर देता है उस चीज़, उस क्षेत्र में जो है एडियाबेटिक एक्सपेंशन होता है और वाटर ड्रॉपलेट्स बनते हैं। वाटर ड्रॉपलेट्स बनने के बाद में आइस क्रिस्टल्स वगैरह बन के और फिर धीरे से नीचे आ जाते हैं और उतना हिस्सा जो है आपको एक स्पेसिंग क्रिएट होती हुई दिखाई देती है। आगे बढ़ते हैं। सेरेंगेटी इकोसिस्टम पूछा जा सकता है कहाँ है, तो अपने को सीधा आंसर याद रखना है सर तंजानिया में, ये याद रखना है, भूलना नहीं, सेरेंगेटी नेशनल पार्क। फिर उसके बाद में है Begonia Narahari. अब ये नॉर्मली ध्यान रखना है कि एक नई डिस्कवर्ड स्पीशीज़ है, ये फ्लावरिंग प्लांट है और ये सी एस आई आर जो council of scientific and industrial research के द्वारा जो है नेम दिया गया है इसको। उसके बाद में आप ये कह सकते हो कि अभी इसके बारे में उतना डेटा है नहीं, मतलब आई यू सी एन वगैरह में। अब ये कहाँ पर मिला है तो याद रखना, this is the most important point, Arunachal Pradesh के रीजन में, ठीक है, याद रखना ये बात। अब अपने को पता है कि डॉल्फिन रिसर्च सेंटर जो है बिहार से संबंधित है, पटना बिहार, ये भी याद रख सकते हैं आप लोग। उसके बाद में डॉल्फिन की थोड़ी बहुत आपको स्थिति भी पता होनी चाहिए कि जो है कंपेरेटिवली इंडेंजर्ड है, और साथ ही साथ जो है आप कह सकते हो कि साइट्स अपेंडिक्स वन में आ रही है, नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी है, गंगा से लगा के ब्रह्मपुत्र, मेघना, उन सब क्षेत्रों में आपको ये देखने को मिलेगा। इसके बाद में आगे बढ़ेंगे हम लोग। शानन हाइड्रो प्रोजेक्ट पूछ सकता है वो कहाँ पर है, तो एटलीस्ट याद रहे कि बिटवीन पंजाब और हिमाचल प्रदेश के बीच में बात करेंगे हम लोग, ठीक है। उसके बाद में उल एक ट्रिब्यूटरी है व्यास रिवर की, तो व्यास रिवर से संबंधित है, अच्छे से याद रखना है। Nagpur एक पहला शहर बनने वाला है जहाँ पर zero carbon buildings action plan की शुरुआत की गई। इसका मतलब है कि हम लोग बिल्डिंग से निकलने वाले एमिशन को ज़ीरो कर देंगे, मतलब पूरा न्यूट्रल कर देंगे 2050 तक। तो Nagpur वो सिटी है, ये चीज़ याद रखना, zero carbon building action plan, ये बहुत अच्छा मतलब आप आंसर राइटिंग में इसका यूज़ कर सकते हो जब भी climate change, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में बात करें।
ठीक है, तो उसको हमें जो है एक तरह से बैलेंस बनाना है। ज़ीरो एमिशन का मतलब ये नहीं कि हम बिल्कुल एमिट नहीं करेंगे, जितना एमिशन हो रहा है उसको वापस हम एटमॉस्फेयर से वापस भी ले लेंगे, मतलब हम ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने नहीं देंगे। तो इसके बारे में जो है आपको इसमें याद रखना है। वो जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, सस्टेनेबल सिटी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है, उनका इसमें काफ़ी बड़ा योगदान है, बट एक अवेयरनेस है, आप लोग उदाहरण के रूप में याद रख सकते हैं। सैंड ड्यून्स जब बनते हैं, रेत जब मरुस्थल में जब रेत होती है तो तीनों तरफ से जब विंड सिस्टम आती है तो स्टार ड्यून्स बन जाते हैं। तो काफ़ी बड़े पिरामिड शेप के स्टार ड्यून्स बने हैं अलग अलग अफ्रीका, एशिया वगैरह के क्षेत्र में, उनसे रिलेटेड काफ़ी स्टडी हो रही है। मैंने बस यहाँ पर ये बताना चाह रहा हूँ कि कुछ एक दो डेजर्ट्स जो हैं आप याद रख सकते हो, जैसे बदईन जरन डेजर्ट है वेस्टर्न चाइना में, जी हाँ, नामीब आपको पता है नामीबिया में। इसके बाद में Grand Erg Oriental and Grand Erg Occidental, ये आपने को याद रखना अल्जीरिया के रीजन्स में, और रूबल खाली सऊदी अरब वाले रीजन्स में। Great Sand Dunes National Park Colorado में भी आपको देखने को मिलेगा। ये आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं, नोट डाउन कर लो, रुक जाओ भले, या तो स्क्रीनशॉट ले लो, ले लो जल्दी, ठीक है। तो इस चीज़ को अपने को याद रखना है। इसके बाद में इसमें स्टडीज़ वगैरह कर रहे हैं, वो ठीक है, अपनी बात है। अब देखो एक चीज़ और है, अब स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर के अंतर्गत मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट के अंतर्गत एक ये आपदा है कि एनिमल से कहाँ ज़्यादा समस्या है, तो स्टेट ने अपने आप में इस तरह का निष्कर्ष निकाला हुआ है, मतलब एक तरह से पहले बताया कि भैया हमारे यहाँ डिजास्टर का रूप ले लिया है। स्नेक बाइट उड़ीसा में बहुत बड़ी समस्या है, बिजली का कड़कना उड़ीसा, केरला वगैरह में। वैसे केरला में भी अभी जो है इस तरह का कोस्टल इरोजन वगैरह जो है अपने आप में आ, एक तरह से आप कह सकते हो कि डिज़ास्टर था। अब ये हुआ है कि मैन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट, एलिफेंट वाली भी जो समस्या है वो केरला में अब यह कह सकते हो कि इसको डिज़ास्टर के रूप की तरफ देखने लगे हैं ये लोग। सो थोड़ा सा आप लोग ध्यान रख सकते हैं। राजस्थान में याद रखना, मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है कि काफ़ी ज़्यादा समस्या में है राजस्थान के जो लोग हैं, स्पेशली वहाँ की कम्युनिटी जो ओरन ओरन नाम के जो वन होते हैं, पेड़ पौधे वाले जो क्षेत्र हैं, ओरन करके आपको वन दिखाई देंगे। बहुत ज़्यादा बड़े स्तर पर अपने आप में वहाँ डिपेंडेंसी है उनकी, और उन्हीं डिपेंडेंसी के चलते आ, उनको जो है एक तरह से वो चाह रहे हैं कि सरकार के अंतर्गत ना आए फॉरेस्ट, इनको बोले नहीं, क्योंकि वहाँ के लोकल लोग जो हैं उनका काफ़ी बड़ा ट्रेडिशन का योगदान है। तो यहाँ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पता होना चाहिए ओरण कहाँ है, किस राज्य से संबंध रख रहा है, वहाँ पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड मिलता है, ये भी अपने को पता होना चाहिए। तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ, बट ओरण को याद रखें आप। एंथ्रोपोसिन हम लोग समय कह रहे थे कि अब आएगा क्योंकि इंसानों द्वारा सारी चीज़ें नष्ट की जा रही हैं, तो उसको अभी नकार दिया गया है। ये जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल बनता है, जियोलॉजिकल स्केल टाइम स्केल क्यों बनाते हैं हम लोग, कभी भी यदि हम लोग देखें तो जियोलॉजिकल टाइम स्केल इसलिए बनाया जाता है ताकि हम लोग पूरी हिस्ट्री को, स्पेशली Geography की हिस्ट्री को हम समझ सकें। ये कौन देता है, तो इंटरनेशनल कमीशन ऑन स्ट्रेटिग्राफी और international union of geological sciences. मेरा मानना यह है कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि जियोलॉजिकल टाइम स्केल में किसका योगदान होता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर ये याद रखना है। तो अभी ये जो युग बात की गई थी कि एंथ्रोपोसिन, उसको उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, इसलिए न्यूज़ थी, बट ठीक है, मतलब उनका कहना यह है कि आ, नॉर्मली जो इपॉक शुरू हो चुका है एंथ्रोपोसिन, तो बोले अभी ऐसा कुछ नहीं है, अभी फ़िलहाल तो जो है उन्होंने अभी जो चल रहा है फ़िलहाल होलोसिन और मेघालयन एज, वही उसको अभी हम लोग रख रहे हैं, इसको याद रखना है इसमें। इसके बाद में biodiversity बियॉन्ड नेशनल जुरिस्डिक्शन, मतलब आपके राज्य देश के भी बियॉन्ड कुछ चीज़ें हैं तो उस चीज़ को भी अपने को याद रखना है कि उसके बियॉन्ड भी एक ट्रीटी संबंधित हुई है, मतलब ट्रीटी के बारे में बात हुई है। अब ये कहाँ पर है तो याद रखना बेल्जियम में हुई थी। क्यों हुई थी? तो conservation and sustainable use of marine biological diversity, जो भी जीव जंतु स्पेशली जलीय क्षेत्र में उनको सही ढंग से यूज़ कर पाएँ। जी हाँ, इसके बाद में ये इसे हम लोग एक तरह से आप कह सकते हो कि अनक्लॉज जो है उसके अंतर्गत ही इसको लेकर आए हैं, जो United Nation Convention on the Laws of Seas हमको पता है कि ये किसके तहत आती है। तो ये सारी चीज़ें अपने को पता होनी चाहिए कि जो समुद्र के अंदर कौन सा देश किस कितना समुद्र यूज़ कर सकता है, उसके तहत ये कन्वेंशन आया था। उसी के अंदर ये एग्जाम में डायरेक्ट आ सकता है कि biodiversity beyond national jurisdiction treaty किसके अंतर्गत हुई है। ठीक है, हालांकि अभी भारत जो है इस ट्रीटी को साइन करना बाकी है, इस चीज़ को भी याद रखना, लेकिन एटलीस्ट अपने को याद रखना है कि आ, इससे ये होगा कि हम जितने भी मरीन जेनेटिक रिसोर्सेज हैं, मरीन मटेरियल प्लांट्स हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं उससे जो भी प्रॉफिट आ रहा है वो एटलीस्ट डिस्ट्रीब्यूशन उसका इक्वली हो। तो उससे संबंधित ये बारे में बात हो रही है। तो एक ट्रीटी की Prelims ओरिएंटेड बस आपको याद रखना है कि ये किससे संबंधित है, अनक्लॉज के अंतर्गत आती है, भारत का फिलहाल अभी इसका हिस्सा नहीं है, ये सारी चीज़ें अपने को याद रखना है। ठीक है, इसके बाद में ब्लू लीडर्स के बारे में जो हम बात कर रहे थे, थर्टी क्रॉस थर्टी, ये biodiversity वाला जो फ्रेमवर्क हुआ था सी ओ पी फिफ्टीन, वहाँ पर भी देखा गया था। मेन चीज़ ये कहानी थी हम लोगों की कि हमें समुद्रों को जो तीस परसेंट कोस्टल एरिया है उसको भी हमें संभालना है। जी हाँ, दो हज़ार तीस तक। तो उसी में से ही उसी के संबंधित है कि मरीन पूरा जो इकोसिस्टम है उसको हम लोग बेहतर कर सकें। सो एक ग्रुप है ये जहाँ पर अर्जेंट एक्शन की बात करते हैं लोग ग्लोबल ओशियन में जो भी क्लाइमेट क्राइसिस, ओवरफिशिंग, pollution की समस्या उसको दूर करने के लिए। तो ये भी एकदम Prelims में क्वेश्चन आ सकता है, इंडिया इसका मेंबर नहीं है, ध्यान रखना। अभी एक अमेंडमेंट आया है, ये थोड़ा सा आप याद रख सकते हो, जो wild life protection act 2022 amendment act था उसमें एक सेक्शन के बारे में बात की गई है, सेक्शन 49 एम। इसमें एक चीज़ ये की गई है कि जैसे मान लो कोई एनिमल कोई पाल रहा है, जैसे उदाहरण के तौर पे जो कि स्पेशली दिया गया है schedule four wild life protection act और साइट्स के अपेंडिक्स में है वो। आ, जैसे एलिफेंट के बारे में ही चर्चा थी कि कुछ लोगों के दक्षिण में आप जाओगे तो प्रथाओं के तहत लोग रखते हैं, उसका इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो इनका कहना है कि अब एक पूरी प्रोसेस हो गई है रजिस्ट्रेशन की, और उसमें आप उसके पूरा आपको प्रॉपर पोजीशन और उसका ट्रांसफ़र और बर्थ और सारी चीज़ें उसमें मेंशन करनी होगी। उसके बाद में इन्होंने ये कहा है कि कोई भी ऐसा एनिमल यदि कोई व्यक्ति रख रहा है तो उसको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा छः महीने के अंतर्गत। उसके बाद में आप ये कह सकते हो कि एक परिवेश नाम का पोर्टल है, उस पर ये सारी चीज़ें लिख बतानी पड़ेगी। और इसमें जो मेन रोल रहेगा चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन का भी रहेगा, मतलब उनके तहत ये सारे उनके नज़रों में रहेगा ये। तो ये एक छोटा सा अपडेट आप लोग याद रखना है कि अब जो है इनके रजिस्ट्रेशंस भी होंगे, स्पेसिफिकली जो ऐसे जीव जंतु जो कहाँ पर हैं, ध्यान रखना Prelims में आ सकता है। कोई पूछे अपने से तो कौन से ऐसे एनिमल्स, तो वहाँ कई बार एटलीस्ट जो है वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो ये वाली लाइन अच्छे से याद रखना, which are listed in appendix of CITES, जो ट्रेड से संबंधित जो कन्वेंशन बना है उसके अपेंडिक्स में, और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 4 में जो लिस्ट में आपको ये देखने को मिलेगा, उनके बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो ये रजिस्ट्रेशन वगैरह मैंडेटरी कर दिया गया है। सुपर एमिटर इवेंट्स क्या होते हैं? देखो सुपर एमिटर इवेंट्स का मतलब ऐसे समय, ऐसा समय जब बड़े स्तर पर एमिशन बहुत बड़े स्तर पर हो रहा हो, स्पेशली मीथेन के उसमें कि मीथेन बड़ी मात्रा में जब रिलीज होता है तब उसके लिए एक वर्ड यूज़ किया जाता है। तो सुपर एमिटर इवेंट्स मीथेन से संबंधित है। इसमें कजाकिस्तान आप कह सकते हो कि जो मंगिस्ताऊ रीजन था उसमें मीथेन लीक जब हुआ था, तो ये बड़े स्तर पर जब कोई लीक हो जाती है गैस तब हम सुपर एमिटर कहते हैं, मतलब बड़े स्तर पर एमिशन हुआ है। जी हाँ, तो अब जैसे मान लो मीथेन के मामले में पता है कि ये ग्रीन हाउस गैस है, ग्लोबल वार्मिंग करेगी, बहुत ज़्यादा समय तक रह सकती है ये। तो अब मीथेन के जैसे नेचुरल सोर्स भी देखोगे तो वेटलैंड है, ओशियन है, कोई भी चीज़ जब सड़ती गलती है, डिकम्पोजिशन हो रहा है, अपघटन हो रहा है, तो वहाँ से निकल रहा होता है मीथेन। मैन मेड भी जैसे landfill, oil, agriculture, coal mining, mobile combustion, waste water, e waste management के दौरान भी ये सब चीज़ें रिलीज़ हो सकती हैं। तो सुपर एमिटर का मतलब जब बड़े स्तर पर मीथेन वगैरह रिलीज़ हो रहा हो, उससे रिलेटेड ये टर्मिनोलॉजी याद रख सकते हैं आप लोग। जल शक्ति के द्वारा जो है एक अभियान शुरू किया गया है, कैच द रेन. जी हाँ, सी टी आर याद रखना, कैच द रेन, ये Prelims ओरिएंटेड तो ठीक है, मेंस में जहाँ जहाँ पानी के बारे में बात हो रही है वहाँ हर जगह आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। सो 2019 में इसको आप देखोगे तो एक जन आंदोलन की तरह शुरू हुआ था ये, लेकिन अपने को इसका नॉर्मली याद रखना है कि नारी शक्ति से जल शक्ति, ये वर्ड आप यूज़ कर सकते हो मेंस आंसर राइटिंग में बढ़िया से। और कैच द रेन का मतलब क्या है कि भाई जितना भी वाटर आ रहा है रेनफॉल का वो वेस्ट ना हो, कैसे भी उसका यूज़ हो जाए। सो बस अपने को ये चीज़ अच्छे से याद रखनी है, ठीक है। अब उसके लिए फिर आपको हो सके तो वाटर बॉडीज़ को बेहतर करना, क्लीन करना, रिवाइटलाइज करना, जियो टैगिंग करना, कहाँ पर कितनी समस्याएँ हैं, ओवरऑल वाटर शेड का डेवलपमेंट करना, तो एक ये भी आप नई चीज़ें बता सकते हो कैच द रेन वाले बारे में। इसके बाद में ये आपको PDF डाउनलोड कर लेना है और इसमें जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन हम कहते हैं कि भारत में झूम कृषि होती है, जैसे जंगलों में जब खेती की जाती है तो पेड़ पौधे जो है कट करके और फिर वो जगह यूज़ कर लेते हैं, और फिर जब वो उपजाऊ ख़त्म हो जाती हैं तो फिर हम शिफ्ट कर जाते हैं। तो ऐसी जो ट्राइब्स या इस तरह के क्षेत्रों में जो प्रैक्टिस की जाती है एग्रीकल्चर, उसके नाम है। तो वियतनाम में रे कहते हैं, मेडागास्कर में थावी, मसोल, फैंग, लोगान, मिल्पा, ये नॉर्मली यदि हम लोग देखें मैक्सिको के आसपास के रीजन में मिल्का वगैरह है, रोका ब्राज़ील वगैरह, शेना श्रीलंका। तो मेरा मतलब ये है तमराई थाईलैंड। क्वेश्चन आता है, चार इधर लिखे रहेंगे, चार इधर, तो मैच द कॉलम, तो प्लीज़ आप इसका स्क्रीनशॉट लें।
ये इंडिया में भी इसका नाम जो नॉर्मली जनरली यदि हम लोग देखें तो ये झूम हो गया सर, झूम कल्टीवेशन है ये। नॉर्थ ईस्ट इंडिया में व्यवहार, दहियार वगैरह, दीपा और ज़ारा, एरका, पोदू वगैरह कहाँ कहाँ है, तो ये प्लीज़ इनको रटना है आपको, नहीं याद हो तो बताना, मैं और कह दूंगा कि एक बार और पढ़ लो। बुर्किना फासो किन किन देशों से लगा हुआ है वो पता होना चाहिए आपको। Mali, Niger, Nigeria, Benin, Togo, Ghana, Cote d'Ivoire. World map करोगे तो ये और समझ में आ जाएगा। नवा शेवा पोर्ट मुंबई का है भैया, याद रखना है, भूलना नहीं है। और भी इस तरह के पोर्ट आपको पता होना चाहिए, कोची पोर्ट, उसके अंदर एन्नोर, जी हाँ, तो ये मेजर पोर्ट्स के अंतर्गत हम लोग कंसिडर करते हैं। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है places in news में। नाइन नतीबू आइलैंड भी याद रखना है अपने को। नाइन नतीबू आइलैंड जो है आपको ये प्यारा भारत दिखेगा उधर श्रीलंका के बीच में, तो ये याद रखना है आपको, ये दिखाई देगा पाक स्ट्रेट के पास, जी हाँ, जो श्रीलंका और सदर्न इंडिया को अलग करता है। सो इसे हम आइलैंड ऑफ डेल्फ्ट भी कहते हैं या नैना तिबू आइलैंड भी बोला जाता है। श्रीलंका के नॉर्थ में आपको देखने को मिलेगा, जाफना सिटी के नॉर्थ में। सो इस चीज़ को याद रखना, पिलग्रिमेज क्षेत्र है हिंदू और बुद्धिस्ट के लिए है। इसके बाद में अगालेगा एटोल, एटोल मतलब जहाँ कोरल्स वगैरह लगे हों, समुद्र के अंदर मिलने वाले आइलैंड एरियाज, जी हाँ। तो ये कहाँ पर है तो कल को कोई पूछे तो अपने को पता होना चाहिए कि अगालेगा आइलैंड जो है इंडियन ओशन में, डिएगो ग्रासिया ये भी अपने को याद रखना है कि ये भी जो है इंडियन ओशन में, मालदीव, सेशल्स, अजम्पशन, मडगास्कर। शांति से आप लोग यहाँ पर ये काम भी कर सकते हो कि आपसे पूछा जा सकता है कि कौन नॉर्थ में कौन साउथ में, तो उसके सीक्वेंस भी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। इसके बाद में भैया डेरियन गैप पूछा जा सकता है, तो डेरियन गैप के लिए आपको जाना पड़ेगा गल्फ ऑफ डेरियन, मतलब पनामा के पास, मतलब ये हो गया सर नॉर्थ अमेरिका और ये इधर मिलेगा आपको साउथ अमेरिका, तो इसके बीच मतलब वर्ल्ड है ये, ये नॉर्थ अमेरिका और ये साउथ अमेरिका इधर उसके आसपास आपको देखने को मिलेगा ये। सो डेरियन गैप, गैप कल को बोले तो सी ऑफ डेरियन या गल्फ ऑफ डेरियन जो पनामा कैनाल है उसके आसपास देखने को मिलता है अपने को, ठीक है। सेंट्रल और साउथ अमेरिका के बीच का ये कनेक्शन है, आप याद रख सकते हो। कभी कभी डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, तो गल्फ ऑफ डेरियन वगैरह कहाँ है, तो ये इधर अटलांटिक ओशन पैसिफिक ओशन से संबंधित है। गैप को लेके बात करेंगे यदि हम लोग तो इधर अटलांटिक की तरफ हमें जाना पड़ेगा, गल्फ ऑफ डेरियन, ठीक है। भूलना नहीं है, महत्वपूर्ण है ये जगह। और नहीं समझ आया वर्ल्ड मैप में कहाँ है तो मैं बता के बता, बना के बता देता हूँ आप लोगों को, दो मिनट लगेगा। ये अर्थ जब भी देखना, ये नॉर्थ अमेरिका देखना और ये साउथ अमेरिका जब देखोगे इधर बीच में देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। बाकी तो ये पूरा वीडियो आप अच्छे से देखें, अच्छे से चीज़ों को कवर करें। पचास परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, मेरा कोड सबको पता है S G Y T one zero, साथ में छः महीने का एडिशनल बेनिफिट है। होली के इस अवसर का आप फ़ायदा लें और अपनी प्रिपरेशन को एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाएं। ये सारे डिस्काउंट ऑफर्स आपके सामने लिखे हुए हैं। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स मिलेंगे, हर सब्जेक्ट्स के आपको कोर्सेज, बैचेज, पुराने बैच, नए बैच, सारी चीज़ें आप कोई भी क्लास कितनी बार भी देख सकते हैं, लाइव क्लास, रिकॉर्डेड क्लास, सारी चीज़ें। तो अच्छे से पढ़िए, कोड मेरा यूज़ करिए S G Y T one zero. मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू.